दोस्तों, पहली बार Aeroplane का सफर करना एक चैलेंज जैसा होता है। कुछ लोग तो शर्म की वजह से किसी से पूछने से भी डरते हैं कि पूछूँगा तो लोग मेरा मजाक उड़ाएँगे। तो ये वीडियो उन लोगों के लिए जो फर्स्ट टाइम flight में बैठने वाले हैं और उन्हें डर लगता है। तो गाइस ये नॉर्मल है, ऐसा सबके साथ होता है। हम seafarers भी जब फर्स्ट टाइम शिप ज्वाइन करते हैं तो डरते हैं कि पता नहीं मैं एयरपोर्ट पर क्या करूंगा, एयरपोर्ट के क्या क्या प्रोसीजर्स होते हैं और लैंडिंग के बाद मैं शिप तक कैसे पहुंचूंगा। तो इस वीडियो में हम लोग एयरपोर्ट के सारे प्रोसीजर स्टेप बाय स्टेप देखेंगे, यहाँ निकलने से लेके वहां पहुंचने तक। तो वीडियो को एंड तक देखना। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो देखने के बाद आप लोगों को एयरपोर्ट के बारे में बहुत कुछ पता चल जाएगा। मैं हूं सलमान, स्वागत है आपके अपने YouTube channel training ship Salman में। Let's start the video. आपको जो flight की टिकट मिलती है उसमें सब कुछ लिखा होता है, जैसे flight का नाम, डेस्टिनेशन, flight की टाइमिंग। तो जो भी टाइमिंग रहती है flight के डिपार्चर की, उससे तीन घंटे पहले ही पहुंचो। ये बात तो आपको कंपनी वाले भी बोलते हैं कि तीन घंटे पहले ही पहुंच जाना, क्योंकि एयरपोर्ट के प्रोसीजर्स में थोड़ा टाइम लगता है और अगर रास्ते में ट्रैफिक मिल गया तब तो प्रॉब्लम हो सकती है। अब समझो आप एयरपोर्ट पर पहुंच गए, यहाँ बाहर बहुत सी ट्रॉलीज रहती हैं, आप एक ट्रॉली लेकर उसमें सारे लगेज को डाल दो। फिर बहुत सारे गेट्स होते हैं, आप किसी भी एक गेट से अंदर जा सकते हो। ये लास्ट पॉइंट है जहां आप अपनी फैमिली से गुड बाय कर सकते हो, क्योंकि गेट के अंदर वही जा सकता है जिसके पास टिकट है। गेट के अंदर जाने के लिए आपको पासपोर्ट और टिकट शो करना पड़ता है, तो इसलिए अपना पासपोर्ट और टिकट हैंडी रखना। अगर डोमेस्टिक flight है तो कोई भी एक आईडी प्रूफ जैसे आधार कार्ड या वोटर आईडी और टिकट शो करना पड़ता है। इसके बाद अब आप गेट के अंदर आ चुके हो, अब यहाँ क्या करें? तो आपके गेट के अंदर घुसते ही ऐसी स्क्रीन होगी जिस पर flight नंबर, flight कहाँ जा रही है और कौन सी flight वाले कौन से रो में चेक इन करवा सकते हैं ये लिखा होता है। तो इसमें से आप अपना flight नंबर देखो और उसके सामने जो रो लिखा है उस रो में चले जाओ अपने बैगेज को चेक इन करवाने। जैसे मैं Amsterdam जा रहा हूँ और मेरी flight number nine W two three four है, तो मैं रो ए में जाऊंगा। अगर आपकी flight का कोई डिटेल इस स्क्रीन पर शो नहीं कर रहा है तो घबराने की कोई बात नहीं है। हो सकता है आप लोग थोड़ा जल्दी पहुंच गए हो, वो स्क्रीन पर थोड़ी देर बाद शो होगा। अगर फिर भी थोड़ी देर बाद भी शो नहीं होता तो वहाँ पर्टिकुलर एयरलाइंस के बहुत सारे स्टाफ होते हैं, आप लोग उनसे पूछ लीजिए, वो लोग आपकी हेल्प करने के लिए खड़े होते हैं। अब समझो उस स्क्रीन पर शो हो गया, फिर आप अपने रो में चले जाइए। वहां काउंटर पर जब जाओगे तो आपसे टिकट मांगेंगे, पूछेंगे कि कितने बैग्स हैं, आपके लगेज का वेट चेक करेंगे। जैसे seafarers को 40 केजी अलाउ होता है तो वो चेक करते हैं कहीं 40 केजी से ज्यादा तो नहीं है। फिर लगेज चेक इन करवाने के बाद वो आपको एक boarding pass देते हैं जिसमें आपकी सीट नंबर, गेट नंबर और flight नंबर सब लिखा होता है। जब वो आपको boarding pass देते हैं तो आप उनसे विंडो सीट के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हो। अगर उनके पास सीट अवेलेबल रहती है तो वो प्रोवाइड करते हैं, लेकिन अगर आपको विंडो सीट चाहिए तो आपको थोड़ा जल्दी जाके चेक इन करवाना पड़ेगा। boarding pass लेने के बाद आपका अगला स्टेप है सिक्योरिटी चेक। बहुत सारी ऐसी चीजें होती है जो आप अपने कैबिन बैगेज में flight में नहीं ले जा सकते। जैसे आप कोई भी लिक्विड 100 एम एल से ज्यादा नहीं ले जा सकते, कोई भी शार्प ऑब्जेक्ट नहीं ले जा सकते, कोई भी आइटम जो एक्सप्लोजिव है नहीं ले जा सकते। और भी बहुत सारी ऐसी चीजें होती है, वहां एक लिस्ट लगी होती है, आप लोग वो लिस्ट पढ़ लें और वो सामान ना ले जाएं।
सिक्योरिटी चेक में वो आपकी बॉडी स्कैन करेंगे, आपके पास जितने भी सामान है उसको स्कैन करेंगे, वहाँ वो आपको एक ट्रे देते हैं। उसमें अगर आपके पास कोई भी इलेक्ट्रिकल गैजेट है, जैसे मोबाइल, लैपटॉप, कैमरा, फिर आपका वॉलेट या कोई भी मेटल आइटम, वो आपको ट्रे में रखना पड़ता है, जिसको वो लोग मशीन से स्कैन करते हैं। यहाँ पर फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी अलाउ नहीं करते। फिर जब आपका सिक्योरिटी चेक हो जाएगा तो आपके boarding pass पर स्टैंप करके देते हैं। फिर सिक्योरिटी चेक होने के बाद नेक्स्ट स्टेप है immigration. डोमेस्टिक और international flight के सारे प्रोसीजर सेम है एक्सेप्ट वन थिंग, वो है immigration. जो लोग आउट ऑफ इंडिया जा रहे हैं, जिनकी international फ्लाइट्स हैं, उनको immigration प्रोसेस से भी निकलना पड़ता है। immigration में थोड़ा ज़्यादा टाइम लग सकता है क्योंकि यहाँ लाइन लगती है। immigration में होता क्या है कि वो आपकी पिक्चर क्लिक करते हैं, पासपोर्ट का फोटो और आपको मैच करते हैं कि सेम पर्सन है या नहीं, और आपसे कुछ सिंपल क्वेश्चंस पूछते हैं, जैसे आप कहाँ जा रहे हो, कितने दिनों तक वहाँ रहोगे, कब वापस आओगे, किस काम से जा रहे हो। तो सिंपली बस आप उनके क्वेश्चंस के आंसर दे दो। फिर अगर आपने immigration प्रोसेस क्लियर कर लिया है तो वो आपके पासपोर्ट पर ऐसा स्टैंप मार के देते हैं। immigration के टाइम पर भी रिकॉर्डिंग वगैरह अलाउ नहीं करते। immigration प्रोसेस क्लियर होने के बाद अगर बोर्डिंग के लिए ज़्यादा टाइम बचा है तो आप तीन चीज़ें कर सकते हो, या तो शॉपिंग कर लो, या तो कुछ खा पी लो, या मोबाइल या लैपटॉप लेके बैठ जाओ और टाइम पास करो। यहाँ बहुत सारे स्टोर्स होते हैं, मतलब पूरा एक मॉल जैसा होता है जो ड्यूटी फ्री होता है, मतलब यहाँ से कोई भी सामान खरीदो तो उस पर टैक्स नहीं लगता। फिर आप उस गेट पर चले जाओ जो आपके boarding pass पर लिखा है, जहां से आपकी flight बोर्ड होने वाली है। हाँ, यहाँ एक बात आप जरूर याद रखना कि कभी-कभी गेट नंबर्स चेंज होते रहते हैं, ऐसा हमेशा नहीं होता लेकिन कभी-कभी होता है। तो आप अनाउंसमेंट्स पर ध्यान देते रहना। अनाउंसमेंट्स तीन लैंग्वेज में होते हैं, एक हिंदी, एक इंग्लिश और एक जिस कंट्री में आप जा रहे हो उस लैंग्वेज में। जब आपकी flight का टाइम होगा तब आप देखोगे कि गेट के सामने एक लाइन लगेगी flight में बोर्ड करने के लिए। उस लाइन में लग जाओ, वो आपका boarding pass और पासपोर्ट चेक करेंगे और अंदर भेज देंगे। flight बोर्डिंग दो तरीकों से होती है। पहला या तो एरो ब्रिज से, ये एक ब्रिज होता है जो डायरेक्टली flight से कनेक्ट होता है, और दूसरा अगर आपका flight थोड़ी दूर है तो वो बस का यूज करते हैं flight तक जाने के लिए। अब आप flight में आ चुके हो तो जो आपके boarding pass पर एक सीट नंबर लिखी होती है, आप flight में उस सीट नंबर को सर्च करो। अगर वो सीट नंबर नहीं मिलता है तो आप लोग flight के किसी भी स्टाफ से पूछो, आपको बताते हैं। फिर flight में आपकी सीट मिल गई, आप जब बैठते हो तो आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस देते हैं, जैसे अपने मोबाइल को Aeroplane मोड पर कर लो, आपके अपने सीट बेल्ट को बांध लो, इमरजेंसी में आपको क्या करना है, ये सब आपको बताते हैं, इंस्ट्रक्शंस देते हैं। टेक ऑफ करने के बाद अगर आपकी flight ज़्यादा ड्यूरेशन की है तो आप लोगों को स्नैक्स देते हैं, मील्स देते हैं, अगर आपकी flight टिकट में इंक्लूडेड है तो, नहीं तो आप पे करके भी खा सकते हो। फिर जब लैंडिंग होती है तो बहुत लोगों को एक प्रॉब्लम होती है, जो नए लोग होते हैं, जो फर्स्ट टाइम flight में बैठते हैं, उनको कानों में बहुत दर्द होता है। तो इस चीज़ से बचने के लिए आप अच्छे हेडफोन का यूज़ कर सकते हो। flight में हेडफोन होता है लेकिन वो इतना अच्छा नहीं होता। मेरे पास था लेकिन मिल ही नहीं रहा था। आप लोगों को बताऊं कि 20 से 25 मिनट लैंडिंग के बाद मुझे कुछ सुनाई नहीं दे रहा था। अब आप लैंडिंग कर चुके हो, अब हम देखेंगे अराइवल प्रोसीजर्स, airport से बाहर निकलने तक का।
जैसे आप फ़्लाइट से बाहर निकलोगे तो वहाँ ऊपर बोर्ड लगे रहते हैं। इस पे इंडिकेशंस होते हैं कि लगेज कहाँ से कलेक्ट होगा। आप वो एरो फॉलो करते रहो, अगर बोर्ड नहीं दिखे तो वहाँ किसी से भी पूछ लेना, वो बता देंगे। लगेज कलेक्ट करने से पहले आप लोगों का इमिग्रेशन प्रोसेस होगा। इमिग्रेशन के टाइम वो लोग आप लोगों से पासपोर्ट मांगेंगे और उस पर स्टैंप करके देंगे। फिर जब ये सब हो जाएगा, उसके बाद आप लगेज कलेक्शन एरिया में जाओगे, वहाँ एक स्क्रीन होती है जिस पर फ़्लाइट नंबर लिखा होता है और उस नंबर के सामने बेल्ट नंबर लिखा होता है। बेल्ट मतलब जहाँ सबके लगेज ऐसे रोलिंग होते रहेंगे। लगेज के लिए मैं आप लोगों को एक टिप देता हूँ। आप अपने बैग पे कोई भी एक ऐसा टैग लगा देना, जैसे आप अपने हैंडल पे एक कपड़ा बाँध देना या कोई भी टैग बाँध देना ताकि वो दूर से आसानी से दिख जाए, क्योंकि वहाँ बहुत सारे ऐसे बैग्स रोल होते रहते हैं तो इसमें थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है अपना बैग पहचानना। तो कोई भी एक बैग अपना टैग लगा देना ताकि आप दूर से ही उस टैग को पहचान सको कि हाँ ये मेरा बैग है। फिर आप वहाँ से अपना लगेज कलेक्ट कर लो। फिर बाहर निकलने के बाद वेटिंग एरिया में आपका एजेंट आपका वेट करता है, उसके हाथ में एक पेजिंग बोर्ड होता है, जिसमें आपका नाम और आपकी कंपनी का नाम लिखा होता है। ऐसे बहुत सारे लोग खड़े होते हैं, आप अपना नाम देखो और उनसे मिलो। कभी कभी एजेंट्स लेट हो जाते हैं तो घबराने की कोई बात नहीं, कंपनी आपको उनका कॉन्टैक्ट नंबर देती है, आप उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। एक बार आपको ये एजेंट मिल गए, फिर टेंशन की कोई बात नहीं है, फिर शिप तक छोड़ने की ज़िम्मेदारी इनकी ही होती है। आप लोग को बता दूँ कि एयरपोर्ट पर आते या जाते टाइम कभी भी कोई प्रॉब्लम आए तो वहाँ एयरपोर्ट के बहुत सारे स्टाफ्स होते हैं और इन्फॉर्मेशन काउंटर्स भी होते हैं। आप लोग वहाँ से उनसे हेल्प ले सकते हो। उनसे हेल्प लेने में बिल्कुल भी मत हिचकिचाना, क्योंकि उनका काम ही आपकी हेल्प करना है। तो गाइज़ आई थिंक हमने सारे प्रोसीजर स्टेप बाय स्टेप देख लिया एयरपोर्ट के। फिर भी अगर कुछ रह जाए तो मुझे कमेंट में बता देना। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन भी दबा देना ताकि मेरे नए वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए take care and good bye.